कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि आने जाने का तरह नहीं है जाते हैं कि मोटी जी की सरकार जानी चाहिए पर बाद कर दिया देखो पड़ी लिगी हो गया जरोड बेरी लगा रही है अगर राम मंदिर बना है देखार आपके साथ मेगा भाटिया आज मैं मौजूद हूँ दिनली की कृष्णा नगरी में और आज यहां की जनता का क्या मूड है वो जानूंगी देखे लोग सबस चुनाव बहुत पास में आ चुके हैं आपने देखा कल पहला चरण भी हो चुका है अब दूसा चरण आएगा उसके बाद दिल्ली की भी बारी आएगी और उसी पर बातशीत करने के लिए मैं सब बहुत सारे आप देख रहे हैं पीछे लोग भी जुड के बास Anda की सब्सक्राइब की सेञु़ी पार इंडिया तो लोगों के जन मानश है में जैसे बेरिजगार का मुद्धा है यह मुद्धा आपि इिवाइडर बगएर बहुत मतलब बहुत छोटे कामों की बात कर रहे हैं डिवाइटर वगेर लगा देना साओकों का निर्मान कार्य से बाद कर जाना और जो बिजली की वेश्था वहां मुझानलगने में भान स्रकारा ना लानेवारति यहां पाई कि थिर क्मम करते है लगा अभी है किया जीतेगा कुछ परेसान नहीं हुआ आई ओटो वालों की एच टैसी मार किये बसे फिरी करके सारे कर फिरी करके मोटर साइकलों पर सवारी डूल नहीं है ओटो वालों की प्या कहना चाहिए तो मेहगाई तो आना ही आना है तो क्या लगदा कांग्रेस की या गटबंदर की सरकार आगी तो के महंगाई नहीं हो सकती है महंगाई कोई नहीं रोख सकता और कम भी हो सकती है क्यों पहले 400-400 का सलंगारा आठ 900 रुपे का 800 का मिल ले आए इससे पहले 11-12 रुपे का मिल ले आ जहां आप देखो बीजेपी ने सरकार ने वादे किये थे सिलेंडर के दाम कम होंगे वहां हाई रेट चले गए पेट्रोल के दाम इतने हाई रेट चले गए रोजगार नहीं है जहां मैं उनकी बात सुन रही हूँ आपको क्या लगत ये भारत के 2004 के बाद आपने देखा होगा इलेक्टिकल हो गैस हो और रोड हो प्राइडिकेशन करने के चक्कर में सरकार ने सबको इसमें जहोग दिया है आपने देखा होगा कि हम गाड़ी खरीदते हैं उसमें पहले 15 साल का रोड टेक्स लिया जाता है उसके बाद यहां से आप शिकंदराबाद गाजियाबाद जाओगे तो उस पर टोल टेक्स लिया जाएगा क्या ये दोहरा मापड़न जरूरी है कि जब सरकार को हम अपनी गाड़ी का पूरे 15 साल का टेक्स दे चुके रोड बनाने का या रोड का या तो वन टेम टेक्स जो होता है वो भारत सरकार ने ले लिया हम से उसके बावजूद भी हमारे को टोल टेक्स देना पड़ रहा हर 15 किलोमीटर पर दूसरी बात यह कहना चाहता हूँ देश के अंदर जो ये दस साल के अंदर अजरक्ता का महोल फैला है उसमें भाईचारा खतम हुआ है लोगों का प्यार खतम हुआ है एक दूसरे को आज हम देखना पसंद नहीं करते पिछले दस सालों में एक भी कार बिकाश का राम बद के हिंदू मुसे order भाईवाय चाहिए अज इनोने ये नारा खतम करके पहले जैज़वान जैकिसान जैकिसान आज जै़रकों कौन सी गाड़ी पर कौन सी जगे पर लिखा मिला है आप मेडिया से आप पूरे भारत में घूमिए इन्होंने नारा दिया बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ बेटियों के साथ आपने देखा हाथ रस में क्या कांड हुआ उसका आज तक कोई पता नहीं दिया पिछले दो ती चीजों पर आप मुद्देप उठाइए कि आज बेरोजगारी जो है पूरी चरम सीमा पर आपने कहा ठीक है बेरोजगार वेली पॉइंट पर बाद में आऊंगी आपने कहा कि हात्रस में आप देखिए वहां पर कोई सुरक्षा नहीं है लेकिन मैं जहां तक अभी दिल्ल पर दिखाता हूं इधर तो आप योगी जी बोल रहे हैं इधर महिला की चैन सीन के जा रहा है आपने देखो महिला बहुत दूर तर गसिट के गई एक हापूर की बेटी हमारी एक हमारी हापूर की बेटी थी ओटो में बैटी थी ओटो में बैटी थी उसकी चैन घिजने के पूरे देश का रोजगारी कौन से चरण पर रोजगारी तो उस चरण को भी पार कर चुके जिस चरण को किसी ने पार करा नहीं था आप किस की तरफ से हैं मैं जी जंता की तरफ से हूं आप वोट तो देने जाएंगे इसको देने जाएंगे जी कॉंग्रेस को देंगे पूर्ट पूरा-पूरा खुल कर आया उससे शाहिर हो गया जो महंगाई यह बढ़ाए गई है कि जो मोटर साइकल हमें आस 2014 में मातर सब् से उपर पहुझ गई है उसकी वज़ा यह के कंपणियों को इलक्टरोल बॉंड के माद्यम से जो पैसा सरकार को दिया गया है जो पार्टियों को दिया गया है उस फंड ने ही कई महंगाईों को बढ़ाया और चूट दी गई कि आप अपनी जो अमर्पी बहुत जादा तो आप क्या चाहरे हैं इसमें आपको क्या लग रहा है आपके एरिया में ना किसी की सोजनने से योजना नहीं आई है को योजना यह तो बताओ कॉंग्रेस के के सरकार आजेगी तो देख लो का कच्छों में थी हमारी सेना और कहां देख लो आज एसलार और वजू का बगरा है आप देख सकते हैं आपके लिए 12 और निकालना बहुत मुश्किल है जिसके वाला आज में खांचक हमारे खिलागा बार शुरुपय से लंडर आचा तीस रुपय के लोग का दखाया दरी बार आप किसके तरफ से मेडम जिस दिन से मनोज तो वारी यहां सांसत बनके हमारे चैत्र गया है आज तक किसी पब्लिक के बीच में हमारे बीच में को अंग्रेस की वंदे आयता है जो को अंग्रेस ने आप सुन रहे हैं कि बिल्कुल सीमा पर है लोग सबा चुनाओं और यहां पर प्रचार ही नहीं हो रहा है अब पर चार सुरू हुआ आएंगे वो हमारे बतलते हैं बतल के देखते हैं मनोज तो आई नहीं दूसरे को भी मौका देना चाहिए ना मैटम दूसरे को मौका देंगे हम कि अब इलेक्शन आने वाले मनुच्टिवारी के और साथ ही है वो भी आएंगे यहां पर किसकी सरकार बनने चीए यहां कॉंप पहले तो अब इतनी जो दो यात्रा नों का लिए इसने इतनी बड़ी लंबी-लंबी आत्रा पहता है कि से लेकर रहे हो जाए अब आदमी क्या चाहिए आदमी क्या चीए जो इस जंदा तरस्थ हो चुकी है बीचे भी सरकार में इतनी मेहाई हो चुकी है हर इंसान परशान है आज की टेम में मजदूर भी परशान है किसी के बाद जोब नहीं है जब जब बीजेपी कहते हैं हम दो क्रोड नोक्रिया देंगे आज एक यहां पर जुद्धी भी लोगों से बात करें हूं मुझे तो ऐसा लग रहा है सिरफ पर तो यहां पर जो है इतने टाइम से लेकिन आपको क्या लगता है कि यहां पर जो है इतने टाइम से जो आप लोग मुद्धों पर दे रहे थे वोट वो मुद्धी अभी पूरे हुए पिछले बार में जी बिलुकुल आज बिजली है पानी है आपका इस्कूल से हैं आपका होस्पिसल से सब चीज देख लिए आप कौन्जी सरकार ने करें पूरे आमादी पाटिन कर रहे है यह तो सच्चाई की तो जी जीत होनी होनी है जो सच पर चलेगा वह उसे चेर में डालेंगे डालेंगे सीधी से बात है आपके साब से करेजरिवाल सही है आप देख लिए खुर कर आएंगे वह अहांदी कितार आएंगे आप कितने साल के मैं ठारा का पहला वोट है क्या वोट बन बाली या बनेगा अब बनेगा आप तो आगए चुनाओ बन जागा ना बनने में वोट डालने का बाएद है कि हम तो एलपास करने के बाद पकोड़ी वेगने क्या काम मिला हमें तुनने में आए थी कि 2014 में कि भाई जितने भी यूवा के सबों के 15-15 लाग रुपर काउंट बाएंगे आएंगे नहीं यह सिरफ एक जुम्ला था बोला भी था उन्हों नहीं चाहिए जुम्ले वाली सरक पर नहीं चाहिए जाए जाएंगे तो यह वार्वी की बात पकोड़ों की ठेला लगाएंगे तो क्या करना पढ़के लिखके क्या फायता है यह बता हो हमें नोगरी मिलनी तो यह पर उपसन उठाया जाथा कि हाजी हम देश दुरूएंगे क्योंके हमारे नाम पर लगवा करते हम राम जी की आस्था से जुड़ेवे राम जी कोई बाहर की नहीं राम जी हमारे और राजीव गांदी जी ने 1989 में ताला खुड़ा यह हमें खूब अच्छी तरह से पता है सुप्रीम कोड का धन्यवाद करते सुप्रीम कोड ने राम मंदिर बनाए नागी मोधी जी जा रहे लिए जा रहे हैं आइसा कहा रहे है कि आंगरेस की है सरकार क्यों अरे हम कंगरेस को ऑन मोच तो डेता हैet Haibul क्वाफन कर जा एक तो अब भी कर रहेगीप हमारे तरक्षी होई दस साल में भी हमारे तरक्षी हम ने कोई भी तरक्षी नहीं हम जहां थे उससे नीचे और चले गए क्या लग रहे हैं तो जाएंगे और नोकरी मिलेगी कांग्रेस सरकार आएगी महगा ही कम होगी पहले मेंगाई कांगरेश राज में कम थी अब ज्यादा है ठीक है देखेंगे माइस साथ एक बहुत ही बुज़ूर्ग इंसान वी है जो जिनों ने काफी टाइम पहले का दोर भी देखा अभी का भी देखा अब आपको क्या लगता किसकी सरकार आने चलिए कोंगरेश के आएगी के इस बारी जो है बीज़ीपी की सरकार आएगी दिली में लेहर उसी की हो सकता है लेकिन आप चाहते हैं कॉंग्रेश की सरकार कॉंग्रेश की गंडबंदर में आएगी जना क्योंकि हम तो पहले भी कॉंग्रेश के सब्सक्राइब आपको क्या लगता है किसकी सरकार आने चाहिए क्यों कि राउल गांदी जी नफरत के बजार में महबत की दुकान खोलने जा रहे हैं और हमें महबत ही चाहिए आपको क्या लगता है कि बारबर मैं ये सुन रही हूँ कि महबत खतम हो गई भाई चारा खतम हो गया नारा आता था हिंदू मुस्लिम से किसाई से बापस पे भाई भाई वो खतम करा दिया गया भीजबी वाला में खतम ही करा दिया दर सा लगता है अब कहीं जाने में आने में ये डरी खतम कराने के लिए इसलिए हम चाहते हैं कि राहुल गांदी की सरकार आए कॉंग्रेस की सरकार आने चाहिए देश में डर का मोहल बना रखा है मोमले चिंग बहुत हुई हैं 2014 से इसलिए नोजबान बह कुणकि इनके हिसाब से इतरां ये क्या चारे किसकी सरकार कि इसके पहला शुक्स में इसे टैने में जो कह रहे हैं बीजबी की सरकार आने चाहिए कि वाने निजिए बैए शरकार तो सारे ठीक है तो मैं अब तो बोला बीजेपी के पांच काम से लिए किसकी सरकार इंडिया कटवंदन क्यों बीजेपी न कड़ा क्या है पांच साल हो बनोस्तिवारी को देख लो आप पांच साल नज़र आया कभी भी किसी चीज के लिए पूचा कि इनके हिसाफ से पांच साल में को मनुश्तिवारी नज़र भी है हां जी मैम क्यों बरबाद कर दिया देखो पड़ी लिखियों कैस रोड पर एड़ी लगा रही हूं किसी इसकी रेड़ी लगा रही है खाने की क्यों आपको क्या लग रहा है क्यों आने चे बीजेपी की सरकार नोट बंदी करी बैंकों से पैसा निकल गया एक दम लोगों का नोट उजग गरो गया उसके बाद मेंगा इतनी बढ़ा दी गरीबाद में के लिए रोजगार निया बताओ कितनी कमिया गिनुआ क्या लग रहे हैं घटबंदन già सार्य कमिय सारी फुल्पिल हो पाएंग आप वह तो आनेके बहुत बता चलेगा पहले तो सब कहते हैं करेंगे करेंगे जब करके दिखाए जब जानों से अगर 10 साल पीछे जाए 2014 से जो आगे की सरकार यानि की कांग्रेस की सरकार थी वो सा लग लग रहे हैं दो किलो और ऑनने से और गुमल भषया कूछ निहीं यह वह पढ़ी कि वोग्रोड पर खड़ी हुं चाहिं 만들어 आप रेड़ा लगा रही वाज जोब नी मिल रही है आपने ट्राइक भी नहीं है आपके साब से अब पिछले दस साल से नौक्रियां कम हैं हाँ बिल्कुल है यह तो एक अलगी चीज निकल के आई है मैं इतना पड़ी लेकि उसके बाद मैं के साब से अब कम है हाँ क्या लग रहा है सरकार कोई भी हो मैडम सरकार चा कोई मतलब नहीं है रोजगार चाहिए गरीब को क्या चाहिए गरीब को दो रोटी चाहिए काम चाहिए दंदा बिजनिस कुछ भी चाहिए सरकार क्या देती है सरकार कुछ नहीं देती गरी बाद में वो क्या दे रही गरी बाद में जो है ना अपना रोजगार चाहिए बस बात यहां रोजगार से आपको सही लग रहा है महंगाई से और जो देखिए जहां में सर्वे करी उनके साफ से तो मोधी बगवान है मोदी ने अगर उनके साफ से देखू तो उनके तो इतनी बड़ी लिस्ट है कामों की राम मंदिर ले लीजिए उनके साफ से महिला की जो सुरक्षा है यूपी में बहुत अगरी है योगी सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है अगर मैं देखू तो दिल्नी में भी कह रहा है बीजेपी की सरकार है उसके अलावे मैं देखू तो ब्रास सरकार शे नहीं होती बीजेपी या कॉंगरेश या आमादमी पार्टी सरकार से कोई मतलब नहीं गरीबह को देखो औरे लोग तो कह रहे हैं कि मोखिश जी ने देश में क्या विदेश में भी आपना नाम कर लिया इसा सबकुंट सबकुंट एक साथ देखो एक नजर से देखो जो गाउग का परदान होता है जो जबकुंट नजर से देखेगा न वहीं अच्छा कहला है आपके हिसाब से बीजेपी वाले जो है वो गरीबों पर द्यान नी दे रहे हैं घरीबों पर कोई द्यान नी दे रहा है चार सो पार राम लल्ला उनको चार सो पार करा देंगे पता नहीं खराएंगे किया मालू कमें लिए जारा यहां पर घुम रहे हैं तो सारी चले यह नभी जले गए सब चले गए अब जो इंसान रहे हैं उनकी परवा जिन्दा लोग उनको मिलें जाथर वोट इस बार क्या लगता है किन मुद्दों पर मिल जाएंगे राफिर से राममंदिर या कोई और पता नहीं लोगों की मिजास का पता कुछ है यह पीछे कुछ मुस्लिमों ने स्योग नहीं करा गया अगर राम मंदिर बना है ठीक है अर्ज रही बात उसकी वहां जाकर को नमाज पड़ रहा है वहां होस्पिटल मरा जेते स्कूल मरा जेते कितनी एजुकेशन मिलती हर तरीके बता है कुछ नहीं है तो सिरफ एक अंधभक्त है अंधभक् किसान और जवान जवान की चार साल की नोगरी कर दी किसान सारे परेसान है तो कहा जागा आदिमी राशन तो पहले भी मिलता था को यह तैनिया नोख यह दे रहे बात इंकी साहिए कि 70 सार पहले भी लोग खाना खा रहेते अपना बेट भर ररेते अच्छा काम कर रहेते हैं आपको क्या लगता है üzOb इन्होंने रोजगार पर बोला, इन्होंने बोला कि हम किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं करते हैं, हम समर्तक नहीं किसी पार्टी का, लेकिन जनता की नीट्स पर काम होना चाहिए। किसी काम पर रहे हैं, क्योंकि सरकार हमेशा अपने देश के हित में काम करेंगे तो उनको रोजगार जरूरू देगे, हमारे बीच में आप कितने साल के हैं, हैं जी, 25 सोचना पड़ रहा है, आपको अपनी एज के लिए, क्या करें हो बैटा, आप शीरा है, पूछ लिया ना, 25 साल है, पता ही, तुम रहे हैं पि, हां, क्या है आपको अपनी एज के लिए, 25 साल, 25 साल, उजला कुछ और सवाल, यूवा ही है, तीक है, यूवा है, यूवा है, क्या सोचती है, देखिए, आने वली जो पीडी है, यही है, इन्होंने सब देखने आगे, क्या आपकी नज प्राजनीती हो रही है, काम के नाम पे आप वोट मांगे दिखाओ, पांच काम ऐसे जिनाओ, जो भीजेपी ने करें हो, जो भीजेपी के आप से तुन्होंने बहुत काम करें, अगर मैं जनता, जनता, कोई है, यहापे बीजेपी सपोर्टर है, कोई आपर ऐसा, कोई 2014 के बाद, 2024 तक जो दस सालों का कारेकाल रहा है, यह कितने पांच, पांच फाइदे की बात कर रहे हैं, पांच तो कम है, कुछ जादे हो बता हैं, तो जादे बता सकते हैं, बताएगे गिल्वाई ही और्टेप्स किल्वाई हैं, हमने आप भार्द जनता पार्टी की सरकार ने 2014 से 2014 तक जो नैशनल हाईवे अथारिटी आफ इंडिया है, हमने उनको पर किलोमीटर जो कभी एक दिन में तीन किलोमीटर बनते थे, उसको हमने साथ किलोमीटर बढ़ा के 10 किलोमीटर पढ़ने का काम किया, एक सेकिन पहले उनके बुद्दे भी एक सेकिन पहले उनको परिवार को 80 करोर परिवारों को खादान ने दिया है, इनके हिसाब से अभी मैंने पूछा इंको नहीं मिला, इसमें सबसे पहले कोरोना वैक्षिन बना के देने का काम भारत के इससे में प्रदान में नरद्र भाई मोधी जी ने किया है, और आप 5 फाइदे की बात कर रहे हमने आपको अपनी लोकसवा के अंदर, जो 70 वर्षों से दूसरी पार्टिया यहां राज करती आई है, हमने अपनी लोकसवा में आपको तीन केंद्र बिद्दाल्य बनाने का काम किया है, जो 10 सालों को एथ्यासिक परदाम उसका आया है अब आपको इन्होंने गिनवा है, इस कलोनी को, आप इस कलोनी के निवास हैं मानने पर, मानने पर मेरी बास होने, देश की परवा, परती निदी नहीं करेंगे इस नौर्थ इस्ट में एक भी नहीं जिसकी कॉलिजि की सबसे आधा जरूरते हैं केंध्रिय विद्धाले करका नाम उद्गाटन करके अभी तक तो वह धारा आदाल पर आया नहीं नहीं है लेकिन जरूरत हिए यहां पर पिष्ञे धस सालों से माँग की जा रही थी कि यहां पर जो है college बनाए जाए लेकिन एक college की आपर अभी तक नीम नहीं रखी गई जबाब जाए इस पे इंद्रे बिध्धालिय के बात कर रहे हैं धराधल पर नहीं आए आप जाकर वहाँ पर जो है अभी यहाँ नजदीक में है और बहुत जादे दूर नहीं है पहले सुन लो ना पूरी बहुत जादे दूर नहीं है मुश्किल सा दो किलो मिटर का एरिया होगा आप जाव महाँ पर साधरा थाना उसके वरावर केंदरे बिद्दालने चालो होगा थी किया अपके आते से पहले मैंने इसे जब सर्वे लिया इनके हिसाब से मनोष्टीवारी जी यहाँ एक बार नहीं है ठीक एपरा चाहर नहीं हुआ कोविट किया बात करें, इनके हिसाब से, इन लोगों के हिसाब से, कोविट में इनको कोई भी सपोर्ट नहीं मिला, कॉंग्रेस दे इनको जम के सपोर्ट किया तिवारी जी अभी यहाँ बारत आरिक को यही थे, इसी कलोनी के अंदर थे सिरत चुनावी टाइम में ही क्या उनका सांसत का एक काम है कि वो चुनावी टाइम पे आए और लोगों की बात सुने लेकिन देखिए जनता ही सरकार बनाती है जनता की जवाब देखिए का ऐसा है जब एक प्रतियासी आता है यह एक सांसत आता तो सब के लिए आता किसी व्यक्तिविसेश के लिए चल के आता यहां पे भी तो बहुत सारी जनता है वो क्या जूट बोल रही है ने अभी आए अभी आए किसी ने बुलाने का परियास किया कि सांसकों मुझे बुलाना चाहिए मैंने अपने अशादी की मैं कार्ड लेकर गया परसनली कह रहा हूं अगर इंकी देखे शाबी पर बुलाना कोई एक ऐसा काम नहीं है जरूरत है परदान मंतरी की उज्वला योजना मैंने अपने आप एक साधारण वेक्ती हूं पाट चो सतर सिलेंडर जो परदान मंतरी मानने उज्वला योजना के सिलेंडर ते निशुल्क मिले हैं आप यहां से कलोनिय पूछ लीजिए इसके अंदर कोई सुनने को त्यार नहीं है मेरा क्वेशन है मनोस्तिवारी जी के पूरी विदान सवा में एक काम गिनवा दो मनोस्तिवारी जी ने पूरी विदान सवा की बात कर रहे हैं अभी तो आपको यह फलाए उपर मनोस्तिवारी जी ने दिया है लेकिन सर आपको नहीं लगता एरिया के अंदर स्कूल होना जरूरी है आपको पता ही नहीं लगता है मैडम कांग्रेस ने और आमाधी पार्टी ने सुंदनगी आबेल काम करवाया गाड़ी कट्वाना घर गर में अबे daramat कर दो आ अबारे के करवाया एक भाड़ी इतना शोर में मैं कैसे किसी का कोशन लूपाऊंगीं sehen काम SWT कहता हम गज सानी बच्चे फिल हो गए कोचिंग करवा करवा करके इंका एक और मुद्दा है इंका इन सब का मुद्दा यह विकास करा है यह विकास है मुझे ऐसा लगता है कि यहां पैस कता मेरी हो सकती है करा है कि आपको क्या लगता है कि आप मेरी बात सुनि आप मेरी बात सुनि कि आप लोगों लें सिलेंडर दिए और वो सिलेंडर में आम जन्था जो घैस भरवाएगी इनकी यह परशानी यह वो इतनी महंगी कर दी गई है क्या एक आटो रिक्षा चलाने वाला या एक कोई भी ऐसी आप मान लीजिए जो एक आम वक्ति है जिसका काम बहुत छोटा है उसका जो सालरी है वह बहुत छोटी है वह कैसे हर महीने का दें के पेट तो करना है पेट तो चलाना है उच्वला योजना जो दी गई जो बैने हमारी चूला जलाते जलाते अपने आंके फोड रही थी उन्हों ने उच्वला योजना ली आप जिनको कहने ना गरीब तपके का वो लोग सेलंडर इन सबके कोश्चन है आप पूरी कंप्रिट कर रहा हूं आप वह जो गरीब तपक सबसेड़ी जो आ रही है वह एकाउंट में आ रही है दूसरा यहां जितने लोग खड़े है ना जीरो बैलेंस एकाउंट किसने नहीं खुलवाया बताईए पहले मुझे अपना एकाउंट खुलवाने के लिए ना विदाया क्या पार्षा से एक लैटर लिखनाना पड़त तालिया एक बहुत बढ़ा कारण क्यों उसके बाद नोट बंदी भारत में होती है पाकिस्तान का सबसे बड़ा वैपार हि सुसाइड कर इनके हिसाब से हिंदू मुस्लिम यही चल रहा है क्या कह रही है हिंदू मुसल्मान पाकिस्तान हिंदूस्तान मंदिर मज्जिद के मुद्दा विजेपी के बालो रहे क्या नकली नोट ठीक है क्या लगता सबसे एक नारा था देखिए मेगा जी मैं ऐसे डिवेट का हिस्सा बनता नहीं हुए यह अन्नेसरी हुटिक विजेट करा रही हुए पबलिक के मैं हर किसी की जुबान तुनी बद करा सकती सबको जुबान मिली है बोलेंगे उनके मुद्दे है यहां पर अभी एक सवाल जैसे उट रहा है मैंने आपके आने से पहले पूचा अभी जैसे उन्होंने भी बोला पाकिस्तान हिंदूस्तान मुस्लिम और हिंदू राम मंदिर का जो एक मुद्दा है आपको क्या लगता है चार सो पार करा देगी इस बारी राम लिल्ला जी देखिए ऐसा है राम मंदिर अपना एक अलग मुद्दा है लेकिन इसको चुनावी मुद्दे के लिए बहुत यूस किया जा रहा है सर यह जनता देती है और मंदिर मस्जिद गुर्द्वारा कभी बोट डालने जाता नहीं जनता जनारदन बोट दे रही है दो हजार चौदे में जब हम लोग इलेक्शन लड़ ले थे तो दो हजार चौदे में भी लोग कहते थे के भार्दनता पार्टी की सरकार नहीं बनेगी 2019 में और जौरदस्त मेंडेट के साथ सरकार बनी और 2024 में निश्चित रूप से 400 पार की सरकार बनाएंगी बिल्कुल राहूल गांदी जी तो कहते है 125 निपार कर पाएंगी देखो लाहूल गांदी जी क्या कहते हैं वो उनका मत है मेरा मत नहीं है वो बहुत बड़े नेता उनके बारे में कोई टिपड़ी नहीं करना चाहता मैं तो जो अपनी अपनी ने वो दे रहा हूँ हम लोग 400 पार की सरकार लाख लोगों ने वोट नहीं डाला नागा लेंड में 4 लाख लोगों ने इस 102 सीटों पर जब मतदान हुआ है चाल लाख लोगों ने छे जिलों में एक भी वोट नहीं डाला जीरो वोट पड़ा है आप ये कैसे 400 पार करेंगे, यानि विकास कहीं नहीं हो रहा, केवल जूटी बाते हो रही है, इलेक्ट्रोल बॉंड की बात कर रहे हैं, चंदा लेके महंगा ही बढ़ रही है इलेक्ट्रोल बॉंड निकाला, अगर चंदा लिया तो चंदा क्यों नहीं दे रहे हैं, इसका क्यों नहीं है, और हाँ सवाल ही है, क्या थारा सो दो हजार करोड के घोटाले करके जो अन्य पार्टिया बैठी हैं, वो अपना हिसाब देना, भई हमसे हिसाब माग रहे हैं, त मुझे नहीं पता, जो लोग घोटाले करके बैठें, तो निस्तित्रों अभी तो रिसेंटी देखा जाएं, तो गोटाले में तो वही अंदर, ऐसी जगे होंगे, जहां घोटाले वाजों कर रहना का इस्तान है, तो तो जनता जनारदन को पता, आपको पता कौन क्या कर रह जनता को नहीं पता इस चीज का, आप यह देखो ना, इस चीज को लेकर, कि मनेवर कहरें इस चीज को रिफेल गोटाला, और भी कितने सारे गोटाले, वो सिर्फ एक सहराब गोटाले में गया और जिस जो खतम भी हो गया, उससे जो कैना संजे सिंग रिहा भी हो गया, और अब किस गोटाले में रख रखा उसे, जल बोट गे, जल पे तो किसी का जी काली नहीं है, देखे अभी एडी, एडी, वो एडी जवाब देगी, देखे सारे, यह अंद्भक्त की बात है, जो भाई बता रहे है, सन 71 में, 1971 में, यह कांग्रेस नोट बंदी की बात कर रही थ नोट बंदी हो रही थी, इंदरा गाधी ने का अगर नोट बंदी हो गई, तो मैं हार जाओंगी, और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी जी ने, एलेक्शन के टाइम में नोट बंदी किये, उन्होंने तो अपनी कुर्बानी दे देखर के काम कर रहे है, एक एक सबसे, एक स कि बात हुई थी बंदा लाग किसने कहा यह कोंग्रेस ने कहा ना कब कहा किस ने कहा यह यह जुम्ला तो व्यक्ति के पास ऐसे संभावना मोदी जी ने कौन सी बात सची करी आज तक 400 पार की तो पताएं ने लेकिन पिछले 2019 में पुलवामा हुआ था उसका आज तक पता नहीं चला पूरे देश को पता है पुलवामा में जो आडी एक साथ सो किलो कहा सा यह नहीं पता चार सो पार पता है यह कौन सी कौन सा सर्वेय है सब्सक्राइब का आशिरबाद मिलेगा चार सो पार सीटों से सरकार बनाएंगे आपको बता रहे हैं चालिए ठीक है आपने सब का पॉइंट ऑफ वी लिवा सब से सुना कि सबकी क्या वो है यहां तो देखा जाए तो कॉंग्रेस एर्जस बीजेपी ही है लेकिन जादातर थीक है इंके हैसाब से इंके पास सारे वोट आ pastor आरे आपने यहां पर जनता की सारे परिशानिया सुनी आपने पे देखा कि क्या यहाँ पे जंता की परिशानिया है ठीक है रोजगारी को लेके यहाँ पे महिंगारी को लेके और यहाँ पे सारी सुरक्षा और इन सब चीजों को लेके यहाँ पे जो जंता है बहुत परिशान है लेकिन अब देखना यह होगा कि यहाँ से आप किस वागी की आप तमाम खबरे देखने के लिए देखते रहें ये